नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर विकास स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल Ayurveda & Medicine में। दोस्तों आज हम बात करेंगे करवीर के बारे में। करवीर जिसको कनेर के नाम से जाना जाता है, करवीर के हैं अनेक अनसुने फायदे। दोस्तों आप कनेर के फूल को अच्छी प्रकार से पहचानते होंगे। कनेर के वृक्ष अक्सर बाग बगीचों, मंदिरों और सड़कों के किनारे देखे जाते हैं। आयुर्वेद में कनेर के फूलों को रंगों के आधार पर तीन भेद बताए गए हैं, तो लाल, सफ़ेद, पीला, ये तीन प्रकार के कनेर होते हैं। आमतौर पर लोग कनेर के फूल या वृक्ष के फायदों के बारे में अधिक रूप से जानते नहीं हैं, इसलिए इसे केवल पूजा पाठ के लिए कनेर का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन सच बात यह है कि कनेर के पौधों में बहुत सारे ऐसे औषधिक गुण होते हैं। क्या आप जानते हैं कि कनेर एक जड़ी बूटी है और बवासीर, गंजेपन की समस्या, सिफिलिस जैसी बीमारियों में कनेर का इस्तेमाल किया जाता है। इतना ही नहीं दोस्तों, कुष्ठ रोग, त्वचा आदि विकारों में भी कनेर के औषधिक गुणों में लाभ प्राप्त होता है। दोस्तों आयुर्वेद में कनेर के गुणों के बारे में बहुत सारी अच्छी बातें बताई गई हैं जो आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप खुजली फोड़ा होने पर कनेर के औषधि गुणों का फ़ायदा ले सकते हैं। दोस्तों साथ ही साथ आप ये जान पाएंगे कि खुजली और फोड़ा होने पर कितनी मात्रा में कनेर का सेवन करना चाहिए, यह वीडियो में आगे बताया गया है। आप यहाँ पर दर्द और घाव से भी कनेर में लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब जानते हैं कनेर के सेवन या उपयोग करने की कौन कौन सी विधि है, साथ ही साथ किन बीमारियों में फ़ायदा देता है। दोस्तों कनेर का पौधा लगभग तीन मीटर ऊंचा होता है जो हमेशा हरा भरा रहता है। यह मजबूत सीधी शाखा वाला होता है। कनेर का वृक्ष बहुत ही जहरीला पौधा होता है। जहरीला होने के कारण कनेर का सेवन बहुत कम किया जाता है। आयुर्वेद में घाव और कुष्ठ रोग के इलाज के लिए इसके इस्तेमाल की जानकारी दी जाती है। इसके अलावा कई आयुर्वेदिक किताबों में पथरी और पेट के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों फूलों के आधार पर यह तीन प्रकार का होता है जो कि पहले बताया जा चुका है। यहाँ पर कनेर के फायदों के बारे में बहुत ही आसान भाषा में बताया गया है। किसी बीमारी के लिए कनेर का सेवन या कनेर का उपयोग करने से पहले अपने आयुर्वेदिक चिकित्सक की सलाह जरूर ले लेनी चाहिए। फ्रेंड्स कनेर की फैमिली एपोसाइनेसी फैमिली होती है और इसका साइंटिफिक नेम नेरियम ओलियंडर होता है। फ्रेंड्स कनेर को अन्य भाषाओं में बहुत सारे नामों से जाना जाता है, जैसे कि दोस्तों हिंदी में इसे कनेर, कनेल या कनेर के नाम से जानते हैं। उसी प्रकार उर्दू में इसे कनीर के नाम से जाना जाता है। इंग्लिश में इसे स्वीट सेकेंडेड ओलियंडर के नाम से जानते हैं। और दोस्तों संस्कृत में इसके बहुत सारे नाम होते हैं। इसे कनेर, अश्वमारक, हेमारक, सतप्रास, सतकुंभ और अश्वमारक कहा जाता है। दोस्तों इसे अश्वमारक इसलिए कहा जाता है क्योंकि अगर घोड़ा कनेर का सेवन कर लेता है तो वहाँ पर घोड़ा की मृत्यु हो जाती है, इसलिए दोस्तों इसे अश्वमारक कहा जाता है। दोस्तों अब जानते हैं कनेर के औषधिक गुणों के बारे में।
दोस्तों दो प्रकार के कनेर होते हैं, एक तो लाल कनेर होता है, दूसरा गुलाबी कनेर होता है। दोस्तों जो लाल कनेर होता है वो कटु तिक्त कषाय उष्ण लघु तीक्ष्ण शोधक ग्राही चक्षुषक कुष्ठघ्न आदि गुणों से युक्त होता है। यह अक्षी रोग, कंप, कंडू, वर्ण, प्रमेह, कृमि रोग, कुष्ठ, अर्श, विस्फोट, जवर, शोष, रक्तदोष, सिरसूल आदि रोगों का नाश करता है। उसके साथ साथ दोस्तों जो गुलाबी कनेर होता है वो सिरसूल को कफ और वातशामक होता है। इसके साथ साथ इसका जो पुष्प होता है वो कटिशूल, सिरसूल और विचचिका का नाशक होता है। यह बलकारक होता है, मूत्रल होता है, विष प्रतिरोधी होता है, जीवाणुरोधी होता है, कर्कटाणुवादरोधी होता है, कृमिरोधी होता है। साथ ही साथ दोस्तों ये काम उत्तेजक होता है। सफ़ेद कनेर कटुरस युक्त तीक्ष्ण कुष्ठ रोग और कंडू का ठीक करने में सहायता देता है। यह वर्ण विषजन्य विकार और विस्फोट को ठीक करता है। दोस्तों अब जानते हैं कनेर के फायदे और उपयोग के बारे में। सबसे पहले सफ़ेद बालों को काला करने में कनेर के औषधि गुण बहुत ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। दोस्तों जो सफ़ेद बालों की समस्या से लोग परेशान होते हैं तो कनेर का लाभ उठा सकते हैं। सिर से सफ़ेद बालों को उखाड़ लें या फिर बालों की जड़ों से काट लें। इस स्थान पर दूध से पिसे हुए कनेर की जड़ के पेस्ट को लाभ लेप करें। इससे बालों के सफ़ेद होने की समस्या में लाभ प्राप्त होगा। बराबर मात्रा में हरितकी, बहेड़ा, आंवला, कनेर की जड़ ले लें। इसके साथ साथ ही इसमें विजयसार, भृंगराज तथा गुड़ भी ले लें। इसकी मसी बनाकर बालों पर लेप करने से सफ़ेद बालों की समस्या में लाभ प्राप्त होता है। दोस्तों जो सिफिलिस होता है उसमें कनेर का औषधि गुण और फायदेमंद बहुत ज़्यादा होता है। दोस्तों सिफिलिस रोग में सिफिलिस वाले घाव के लिए कनेर के पत्तों का काढ़ा बना लें। इसका सिफिलिस वाले जहाँ पर घाव हो रहा है वहाँ पर उसका लेप करें। इससे सिफिलिस का घाव जल्दी ही ठीक हो जाता है। कनेर की जड़ का पेस्ट लगाने से सिफिलिस जैसे गंभीर घाव भी अच्छे प्रकार से ठीक हो जाते हैं। बवासीर के रोग में करवीर के बहुत सारे फायदे होते हैं। दोस्तों जो लोग बवासीर से परेशान होते हैं उनको करवीर का सेवन करना चाहिए। बवासीर एक तरह से बहुत भयंकर बीमारी होती है। इस बीमारी के हो जाने पर लोग बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। ऐसे में आप कनेर से लाभ उठा सकते हैं। कनेर की जड़ को पीसकर बवासीर के मस्से पर लगाने से लाभ प्राप्त होता है। दोस्तों कुष्ठ रोग में कनेर के फायदे होते हैं। दोस्तों कुष्ठ रोग जो होता है वो त्वचा से रिलेटेड रोग होता है। उस रोग में कनेर बहुत अच्छा रहता है। इसके लिए कनेर के साथ आरगवद, काकमाची और कनेर के पत्तों को को छाछ में पीस लेना चाहिए। इसे कुष्ठ रोग के स्थान पर लेप करना चाहिए, जिससे कुष्ठ रोग में लाभकारी होता है। दोस्तों कनेर की जड़ के चूर्ण का लेप करके और मालिश करने से कुष्ठ रोग में लाभ प्राप्त होता है। दोस्तों कनेर आदि द्रव्यों को तेल या घी में पकाकर कुष्ठ रोग वाले स्थान पर लगाने से लाभ मिलता है। बराबर मात्रा में सफ़ेद कनेर की जड़ का रस ले लें और उसमें गोमूत्र को मिला लें। इसके साथ साथ जब उसमें चौथाई भाग चित्रक की जड़ और विडंग बीज को मिला लें, इसे पीस कर तेल में पका लें और तेल में पकाने के पश्चात इसे नियमित रूप से कुष्ठ रोग का इलाज करने के लिए इसे लगाना चाहिए।
दोस्तों त्वचा विकार में कनेर का औषधि गुण बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। कनेर के नए पत्ते, उसकी जड़, छाल आदि का पेस्ट बना लें। चौथाई भाग और चार गुना गोमूत्र से पेस्ट को पकाएं। एक भाग सरसों के तेल की मालिश करने से त्वचा विकार और कुष्ठ रोग में लाभ प्राप्त होता है। दोस्तों कनेर के औषधिक गुण से घाव का इलाज किया जाता है। दोस्तों जो चिरबिल होता है, चित्रक और कनेर आदि द्रव्यों को पीस लें। इसे पके हुए घाव या सूजन पर लगाने से घाव जल्दी ही ठीक हो जाता है। इसको लगाने से पके हुए घाव का पस निकल जाता है और सूजन वाले घाव की सूजन जल्दी ही समाप्त हो जाती है। दोस्तों जो शंखिनी होती है और अंठोक होता है, सुमन, कनेर, सुवर्चना जिसे हुर्र बोलते हैं तथा आरगवद आदि वर्गों के द्रव्यों का काढ़ा बना लें। इसे घाव पर लगाने से और धोने से घाव जल्दी ही ठीक हो जाता है। दोस्तों कनेर की जड़ को पीस लें और उसे घाव वाले स्थान पर लगाने से घाव जल्दी ही भर जाता है। गर्भवती महिला को स्ट्रेच मार्क्स में कनेर के फायदे। दोस्तों जो गर्भवती महिला होती हैं उनको स्ट्रेच मार्क्स लग जाते हैं, उसकी वजह से वो कनेर फायदेमंद रहता है। प्रायः गर्भवती महिलाओं के शरीर पर स्ट्रेच मार्क्स हो जाते हैं और महिलाएं स्ट्रेच मार्क्स के इलाज के लिए अनेक उपाय करती हैं। इसके लिए कनेर के पत्तों को तेल में पका लेना चाहिए और तेल को स्ट्रेच मार्क्स पर लगाना चाहिए और मालिश करके गर्भवती स्त्री के शरीर पर लगाने से स्ट्रेच मार्क्स में लाभकारी प्राप्त होता है। दोस्तों फोड़ा होने पर कनेर का फ़ायदा लेना चाहिए। मैंने दोस्तों पहले वीडियो में बताया था, तो दोस्तों यहाँ पर मैं उसके तरीके के बारे में बता रहा हूँ। दोस्तों अगर किसी को फोड़ा हो जाए तो कनेर उसके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। आप कनेर की जड़ लें और उसमें वत्सनाभ और गोमूत्र के तेल में उसे पका लेना चाहिए। इस तेल को मालिश करके चर्म रोग, खुजली, फोड़ा, कीड़े के घाव और सोयाराइसिस और कुष्ठ रोग आदि ठीक हो जाते हैं। दोस्तों एक्जिमा में कनेर की औषधिक गुणों के फायदेमंद। दोस्तों एक्जिमा होता है उस रोग में लाल कनेर के फल लें और मरीच जो मिर्च होती है उसको मिलाकर पीस लें। इसे तेल में पकाकर छान लें। इसका लेप करने से खुजली रोग आदि जल्दी ठीक हो जाती है। दोस्तों कनेर के औषधिक गुणों से मिर्गी का भी इलाज किया जाता है। दोस्तों सफ़ेद कनेर के पत्ते लेकर उसके रस को निकाल लें। एक से दो बूंद रस निकालकर नाक के रास्ते उसे कनेर सेवन करना चाहिए। इससे मिर्गी रोग में लाभ होता है। दोस्तों कनेर के उपयोगी भाग। दोस्तों अब हम जानते हैं कनेर के जो यूजफुल पार्ट होते हैं, कौन-कौन से ऐसे यूजफुल पार्ट होते हैं जिनका इस्तेमाल करके हम हर बीमारी को ठीक कर सकते हैं, वो उसके यूजफुल पार्ट होते हैं। तो दोस्तों जो बेनिफिशियल पार्ट होते हैं कनेर के, उनको हम जानते हैं। दोस्तों सबसे पहले कनेर की जड़ का इस्तेमाल किया जाता है, जड़ से छाल का इस्तेमाल किया जाता है और दोस्तों कनेर के पत्तों का इस्तेमाल किया जाता है, जो बहुत सारी बीमारी को ठीक करने में अच्छा रहता है।
दोस्तों अब हम जानेंगे कनेर का इस्तेमाल कब और कैसे करना चाहिए। दोस्तों जो कनेर होता है उसकी इतनी ही मात्रा में सेवन करना चाहिए। इसका जो चूर्ण होता है दोस्तों उसको 30 से 125 मिलीग्राम में सेवन करना चाहिए। दोस्तों इसको 1 ग्राम से भी कम मात्रा में इसका सेवन करना चाहिए। दोस्तों पहले बताया जा चुका है कनेर जो होता है वो एक विषैला पौधा होता है, इसलिए इसका ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए, जो कि शरीर के लिए, शरीर के स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं रहेगा। दोस्तों कनेर कहाँ पर पाया जाता है और कहाँ ये उगाया जाता है, कनेर की खेती कहाँ पर की जाती है, तो चलिए दोस्तों इस बात को भी जान लेते हैं। दोस्तों भारत के पर्याय सभी स्थानों में कनेर पाया जाता है। कनेर दोस्तों हिमालय में कश्मीर से नेपाल तक लगभग 2000 मीटर की ऊंचाई तक प्राप्त होता है। यह विश्व में अफगानिस्तान, पाकिस्तान, चीन और जापान में भी होता है। दोस्तों जो सजावट के लिए जो सड़कों पर और बाग बगीचों में जो लगाया जाता है वो कनेर का ही पौधा होता है। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई है तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारा चैनल Ayurveda & Medicine को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।